हे गाइस नमस्कार, welcome back to Kajal's kitchen. मेरी Daughter का बर्थडे था तो मैंने अपनी Daughter के लिए बनाया ये केक। उसे केक बिल्कुल भी पसंद नहीं है, केक हो गई, पेस्ट्री हो गई, इसमें बिल्कुल मफिन्स हो गई, कुछ भी नहीं खाती है। जस्ट एक शगुन के लिए ना एक पिंच ज़रा सा खा लेती है बस। तो मैंने इसके लिए बनाया था पैनकेक्स का केक। जी हाँ, बहुत ही बनाने में आसान है और बहुत ही टेस्टी बना था। तो इसके लिए आपको क्या करना है, दो पके हुए बनाना ले लेने हैं, केले ले लेने हैं। ध्यान रखना है गले हुए नहीं होने चाहिए, पके हुए होने चाहिए, बस ये बात का ध्यान रखना है। कुछ इस तरह का देखो बिल्कुल पका हुआ होना चाहिए। और अभी हम इसमें ऐड कर देंगे मिल्क, एक कप हमने दूध डाल दिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे शुगर, मेरे पास देसी खंड थी, मैंने वो डाल दी इसमें, शुगर पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे व्हीट फ्लावर, गेहूँ का आटा। एक कप हमने यहाँ पे गेहूँ का आटा ले लेना है और इसमें डाल देंगे। और अभी हम इसे कर लेंगे ब्लेंड। जी हाँ, ये मिक्सचर देखो रेडी हो गया है। कुछ इस तरह का मिक्सचर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। कुछ इस तरह का मिक्सचर रेडी कर लेना है हमने यहाँ पे। और हमने यहाँ पे ले लेना है एक नॉन स्टिक पैन, तवा ले लेंगे और इसके अंदर हमें डाल देंगे इस तरह से मिक्सचर। इसमें डालकर इसे हमने कर देना है कवर। हमने इसे ना बहुत ज़्यादा फैलाना नहीं है क्योंकि हम आज इसका जो बनाने वाले हैं केक बनाने वाले हैं, तो थोड़ा सा ना थिक वाला हमने यहाँ पे पैनकेक्स रेडी करने हैं। अभी हम इसे कवर कर देंगे, लो फ्लेम पर एक मिनट तक पकाएंगे। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखनी है, लो फ्लेम पर इसे एक मिनट तक पकाना है। और ये देखो कितना सुंदर कलर आया हमारे यहाँ पे पैनकेक्स का। इसी तरह से हमने दूसरी साइड भी इसे अच्छे से पका लेना है और हमने पैनकेक्स रेडी कर लेने हैं। तो मैंने यहाँ पे टोटल पाँच से छः पैनकेक्स रेडी कर लिए हैं। बस इसी तरह से आपको पैनकेक्स बनाने हैं और बाकी बचे मिक्सचर के भी हम जो है पैनकेक्स इसी तरह से बना लेंगे। आसानी से निकल जाते हैं, चिपकते नहीं हैं। बट आपको क्या करना है, किस बात का ध्यान रखना है, आपको जब मिक्सचर को डाल देना है उसके बाद फ्लेम को ना बिल्कुल लो कर देना है और इसे कवर कर देना है। इससे क्या होगा, अच्छे से पक जाएगा और अपने आप ही जो है पलटे से आसानी से निकल जाएगा। तो पैनकेक्स हमारे यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। अभी हम यहाँ पे ले लेंगे एक सर्विंग प्लेट जिसमें हमने जो है केक को सर्व करना है वो ले लेंगे। अभी हम यहाँ पे ले लेंगे न्यूटेला। मेरे पास न्यूटेला थी घर पे, अगर आपके पास न्यूटेला नहीं है तो आप चॉकलेट लेकर ना उसे मेल्ट करके उसके ऊपर इस तरह से लगा सकते हैं। बहुत ज़्यादा भी नहीं लगानी है, बस थोड़ी सी हम इस तरह से इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। अगर बच्चों को बहुत पसंद है तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। मैंने बस थोड़ी थोड़ी सी इसके ऊपर लगाई और इसके बाद जो है मैंने दूसरा पैन केक इसके ऊपर रखा और दूसरे पैन केक के ऊपर भी हमने इसी तरह से चॉकलेट लगा देनी है, न्यूटेला लगा देनी है। बस इसी तरह से देखो बनाने में कितने आसान है और हेल्दी और टेस्टी जो है केक आसानी से घर में बन जाता है। और मेन बात क्या है, कई बार टाइम ही नहीं मिलता केक लेके आने का, कई बार जो है ऑर्डर करना भूल जाते हैं, तो आप जो है इसे आसानी से घर में बना सकते हैं। और जैसे कि मेरी Daughter को केक बिल्कुल पसंद नहीं है तो मैंने इसी तरह से उसे जो है सरप्राइज़ दिया। स्कूल में गई हुई थी, स्कूल से जैसे ही आई, स्कूल जब गई हुई थी तो मैंने पीछे से बना दिया इसके लिए। और जैसे ही आई बहुत खुश हुई केक देखकर, क्योंकि जो है उसे पता लगा पैनकेक्स का केक बनाया है तो उसके पैनकेक्स बहुत ही फेवरेट हैं।
हफ्ते में एक बार तो खाती खाती है, उसके इतने फेवरेट हैं। तो इसी तरह से हम भी जो है इसके ऊपर एक के ऊपर एक पैनकेक रख कर और इस तरह से इसके ऊपर न्यूटेला लगा लेंगे और इसे हमने रेडी कर लेना है। मैंने यहाँ पे टोटल चार पैनकेक्स यूज़ किए हैं और ये जो है लास्ट वाला पैनकेक है, इसे जो है हम अच्छे से गार्निश कर देंगे न्यूटेला से। इसकी सारी चारों साइड्स पे अच्छे से हमने न्यूटेला लगा देनी है और इसे हमने कवर कर देना है। अगर आपके पास यहाँ पे न्यूटेला नहीं है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा है, तो आप जो है चॉकलेट को मेल्ट करके इसके ऊपर लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास चॉकलेट स्प्रेड है तो आसानी से मिल जाती है तो आप वो लगा सकते हैं। जो आपको ऑप्शन अच्छा लगे आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसे रेडी कर लिया है, अच्छे से इसके ऊपर मैंने न्यूटेला लगा ली है, ये देखो। और टोटल ना बिल्कुल थोड़ी सी न्यूटेला यूज़ होती है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होती है, ये देखो। तो हमने यहाँ पे इसे रेडी कर लिया है। अभी मैंने यहाँ पे ले लिया फेरेरो रोशर। तो अभी हमने यहाँ पे क्या करना है, इसे कुछ इस तरह से इसके ऊपर लगा देंगे। एक और फेरेरो रोशर लेंगे, उसे इस तरह से कट करके इसे लगा देना है। अगर आपके पास यहाँ पे फेरेरो रोशर नहीं है तो आप KitKat chocolate, Dairy Milk chocolate, Milky Bar chocolate, कोई भी चॉकलेट है उसके ऊपर इस तरह से गार्निश कर देना, जैसे आपको अच्छा लगे, जैसे आपके बच्चे खुश हों, और उसी तरह से लगा देनी है। उसके बाद मैंने सेकंड लिया है यहाँ पे किटकैट चॉकलेट, उसे भी मैंने तोड़कर इस तरह से इसे गार्निश कर दिया। लास्ट में मेरे पास थी यहाँ पे बाउंटी, मेरे पास घर में जो चॉकलेट थी ना मैंने वो इसके ऊपर लगा दी हैं। लास्ट में मेरे पास बाउंटी थी तो मैंने उसे भी बीच में से कट करके और इसके अंदर लगा दिया था और जो है हमारा केक जो है बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास चॉकलेट्स अवेलेबल नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट्स को जो है चॉप करके बारीक बारीक वो इसके ऊपर गार्निश कर सकते हैं, नहीं तो स्प्रिंकल्स मिलते हैं आसानी से, आप वो लेकर गार्निश कर सकते हैं। चॉकलेट चिप्स हैं, जैसे बच्चों को अच्छा लगता है, जैसे आपको अच्छा लगता है, आप जो इसे गार्निश कर सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे जो केक है ना बनकर तैयार हो जाएगा। आपने देखा किस तरह से बनाने में कितना ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है। मेन बात पता क्या होगी, केक जो है हमेशा बचता ही बचता है, लेकिन ये जो केक है ना ये बिल्कुल भी नहीं बचा। कम से कम वन आवर में मेरे बेटे और Daughter ने बिल्कुल चट कर दिया क्योंकि उनका बहुत ही फेवरेट है। तो इस तरह से आप भी आसानी से इसे बना सकते हैं। देखो खाने में कितना टेस्टी लग रहा है ना, बनाने में भी उतना ही आसान है। एक पैनकेक्स बनाने में सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट लगे और गार्निश करने में सिर्फ पाँच मिनट। तो केक बनकर बीस मिनट में तैयार हो गया था। और ये देखो केक को देखो कितनी खुशी हुई। तो है ना बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. Thank you. ये करो वैसे
और फूक मारो।
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Love and thank you for making a cake.